हेलो दोस्तों, मैं निकिता आज फिर से हाजिर हूँ एक नई वीडियो के साथ। तो आज का हमारा टॉपिक है Oily skin. देखिए, अब जिस जैसी जिसकी स्किन है वो टाइप तो हम लोग नहीं चेंज कर सकते। मीन्स अगर आपकी ड्राई है तो वो ड्राई से आपकी नॉर्मल हो जाए वो नहीं कर सकते, लेकिन उससे होने वाली प्रॉब्लम्स को हम रोक सकते हैं। जैसे Oily skin है, Oily skin में बहुत सी प्रॉब्लम होती हैं, ऐसे मतलब फेस इतना चिपचिपा चिपचिपा सा हर टाइम लगता है, हर टाइम इतना ऑयल दिखता है, इतना ऑयल हम लोग के बनता है, ख़ासतौर से नोज़ के पास और इधर चीक्स पे बहुत ज़्यादा ऑयल बनने लगता है ना। जो ऑयल बनने लगता है तो हम लोग बस इतना ही कर सकते हैं कि उससे छुटकारा कैसे पा सकते हैं, या वो प्रॉब्लम को कि उसका ऑयल ऑयल का बनना थोड़ा कम हो वो रोक कैसे सकते हैं। लेकिन ये बोलिए कि ऑयल स्किन टाइप ही चेंज कर दे तो वो तो कोई भी क्रीम या कोई भी नेचुरल नुस्खा आपको नहीं कर सकता, लेकिन हाँ आपके उस स्किन के साथ प्रॉब्लम होने से ज़रूर रोक सकता है जो जो कि आपको प्रॉब्लम फेस करनी पड़ रही है। तो मैं आज यहाँ पे आपको बहुत ही छोटा सा नुस्खा बताने वाली हूँ Oily skin से रिलेटेड। अगर आप ये नुस्खा डेली कर लेते हैं, डेली दिन में दो या तीन बार कर लेते हैं तो बहुत ही अच्छे रिजल्ट आपको मिलेंगे, लेकिन रेगुलर करने से ही रहेगा। जब आपको टाइम मिले आप तब कर लीजिए, ज़रूरी नहीं कि इसका कोई स्पेसिफिक टाइम ही हो। तो बहुत छोटा सा ही नुस्खा है, इसके लिए आपको केवल चाहिए होगा टमाटो यानी कि टमाटर और दही। तो ये तो आपके अवेलेबल होंगे ही किचन में, मतलब हम बहुत ज़्यादा चीज़ें नहीं बताएंगे तो क्या लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि अरे ये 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 क्या क्या पढ़ना है, भूल जाते हैं। तो फिर केवल दो ही चीज़ें इसमें आपको लेनी है। एक चम्मच टमाटर का रस, आप रस को टमाटर को चाहे घिस लें या निचोड़ लें, बस उसकी बीज अलग कर दीजिए। एक चम्मच आपको टमाटर का रस चाहिए होगा और एक चम्मच आपको दही चाहिए होगा। इन दोनों को अच्छे से मिक्स कर लीजिए। मिक्स करके आप अपने पूरे फेस पे अप्लाई करिए सर्कुलर मोशन में, और इसको दिन में दो या तीन बार करिए आप, और रेगुलर करिए, देखिएगा इसके बहुत ही अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। आपका जो ऑयल बनता है ना, वो ऑयल थोड़ा सा आपका कम हो जाएगा बनना, और आपकी स्किन भी स्मूथ होगी, थोड़ा ऑयल बनना बंद हो जाएगा, मीन्स ऑयल थोड़ा सा कम आपके फेस पे बना करेगा। इस पैक के बहुत ही अच्छे से फ़ायदे आपको रिजल्ट देखने को भी मिलेंगे। आप इसको डेली यूज़ करिए। बहुत ही छोटा सा नुस्खा था। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई, ये नुस्खा पसंद आया, आप इसको अप्लाई ज़रूर करिएगा। इसमें कोई भी पैसा या कोई भी बहुत ज़्यादा मेहनत नहीं है। ये केवल आपको सिंपली अपने किचन में जाना है, टमाटर लेना है, रस निकालना है, एक चम्मच दही डालना है, दोनों को मिक्स करके अपने फेस पे अप्लाई करना है। बस इतना करिए, आप रेगुलर करिए, रिजल्ट आकर के आप बताइएगा। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं, वीडियो पहली बार देख रहे हैं, तो आप प्लीज़ सब्सक्राइब करके ही जाइएगा। चलिए अब मैं चलती हूँ, मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.